हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं आप सभी लोग अच्छे होंगे। मैं आपका दोस्त sureshkumar और इस वीडियो में हम जानेंगे दोस्तों अकाउंटेंट बनने के लिए आपके अंदर क्या-क्या Eligibility होनी चाहिए, एक अकाउंटेंट आप किस प्रकार से बन सकते हैं। अक्सर लोगों के मन में सवाल रहता है कि हम किस प्रकार से अकाउंटेंट बने, हम ऐसी कौन सी पढ़ाई करें और हम अकाउंटेंट बने। क्या हम कॉमर्स पढ़कर अकाउंटेंट बन सकते हैं या हम आर्ट्स पढ़कर भी अकाउंटेंट बन सकते हैं। कुछ लोग ग्रेजुएशन करते हैं बीकॉम से और बीकॉम पास करने के बाद में फिर अकाउंटेंट बनते हैं, और कुछ लोग आपने ऐसे भी देखे होंगे जो कि B.A. करते हैं और B.A. करने के बाद में भी अच्छी खासी जॉब करते हैं एकाउंट्स में। तो ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो कि आपको अकाउंटेंट के क्राइटेरिया को पूरी करती हैं, यदि आप उन चीज़ों को सीख लेते हैं तो आप एक अकाउंटेंट बन जाते हैं। तो आज मैं उन सभी चीज़ों के बारे में आपके साथ में डिस्कस करूंगा। तो आपसे ये रिक्वेस्ट है, वीडियो को पूरा एंड तक देखना और फिर यदि वीडियो अच्छा लगे वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करना। तो दोस्तों सबसे पहले आप ये जान लीजिए, यदि आप अकाउंटेंट बनने चाहते हैं तो आपको टेंथ पास करने के बाद में आपको कॉमर्स सब्जेक्ट को लेना होता है। कॉमर्स जो कि अकाउंटेंसी के लिए बहुत ही आवश्यक सब्जेक्ट है। आप जब कॉमर्स लेते हैं तो उसके अंदर आपको अकाउंट्स की बुक मिलती है, इकोनॉमिक्स, हिंदी, इंग्लिश। लेकिन जो आपका अकाउंट्स का सब्जेक्ट होता है, मेन सब्जेक्ट वही होता है अकाउंटेंसी के लिए। उसके अंदर आपको इलेवेंथ की बुक के अंदर बताया जाता है कि डेबिट और क्रेडिट क्या चीज़ें होती हैं। एक अकाउंटेंट को ये मालूम होना चाहिए कि डेबिट क्या चीज़ होती है, क्रेडिट क्या चीज़ होती है। उसमें आपको डेबिट क्रेडिट बताया जाता है, उसमें बताया जाता है कि किस प्रकार से कौन सी चीज़ों को डेबिट करना है और कौन सी चीज़ों को क्रेडिट करना है। ठीक है, आपको ये समझाया जाता है डेबिट और क्रेडिट के बारे में। और फिर आपको वहाँ पर इलेवेंथ की बुक्स के अंदर आपको ये बताया जाता है कि कौन से हमारे ऐसे खर्चे होते हैं जिन्हें हम डेबिट करते हैं और कौन सी हमारी ऐसी इनकम्स होती हैं जिन्हें क्रेडिट किया जाता है। उसमें आपको प्रॉफिट एंड लॉस बनाना सिखाया जाता है और आपको फिर बैलेंस शीट बनानी सिखाई जाती है। जब आप इलेवेंथ ट्वेल्थ की बुक पढ़ते हैं तो आपका मेन बेस जो होता है वहीं पे क्लियर हो जाता है। इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक्स के अंदर आपको बेसिक नॉलेज मिलती है अकाउंट्स की, जहां पर आपको पता चलता है कि डेबिट और क्रेडिट क्या चीज़ होती हैं और कौन सी चीज़ों को डेबिट करना होता है और कौन से खर्चों को क्रेडिट करना होता है। डेबिट और क्रेडिट आपको सीखना पड़ता है, जो कि आपको इलेवेंथ की बुक्स में आपको सिखाया जाता है। तो सबसे मेन जो आपका बेस होता है आपका इलेवेंथ और ट्वेल्थ की बुक से बनता है। उसके बाद में आप ग्रेजुएशन कंप्लीट करते हैं, जहां पर आपको आगे भी आगे की नॉलेज मिलती है। लेकिन यदि आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं तो आपको ग्रेजुएशन कंप्लीट करने के बाद में आपको कंप्यूटर की नॉलेज की भी आवश्यकता होती है, क्योंकि बिना कंप्यूटर नॉलेज के आप अकाउंट्स लाइन में सक्सेस हासिल नहीं कर सकते। आप कहीं पर भी जॉब करते हैं, किसी भी कंपनी में जाते हैं या किसी वर्कशॉप में जॉब करते हैं, तो वहाँ पर आपको अपना जितना भी अकाउंट्स का काम होता है कंप्यूटराइज करना होता है। तो उसके लिए आपको ज़रूरी ज़रूरत होती है टैली सीखने की। तो आप, आपको क्या करना है, जब भी आप ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रहे हों तो ग्रेजुएशन के साथ में आप कंप्यूटर को सीखें। कंप्यूटर सीखने के लिए आप किसी इंस्टीट्यूट को ज्वाइन कर सकते हैं जहाँ पर आपको टैली की नॉलेज होनी चाहिए। आपको वहाँ पर टैली सीखनी है। टैली के अंदर आपको सिखाया जाता है कि किस प्रकार से हम परचेस के एंट्री को डेबिट करते हैं और सेल के एंट्री को क्रेडिट करते हैं। सेल परचेस की एंट्रियाँ सिखाई जाती हैं और वहाँ पे आपको खर्चे की एंट्रियाँ करने सिखाई जाती हैं। टैली के अंदर आपको वहाँ पर trading and profit and loss बनाना सिखाया जाता है और वहाँ पर आपको बताया जाता है इंस्टीट्यूट के अंदर कि आप किस प्रकार से टैली के अंदर एंट्रीज फीड करेंगे। तो आपको वहाँ पर सबसे पहले टैली सीख लेनी है। टैली सीखने के बाद में आपको वहाँ पर उसके बाद में माइक्रोसॉफ्ट की नॉलेज भी होनी चाहिए। Microsoft Excel, Microsoft Word, Paint इत्यादि की नॉलेज होनी चाहिए, क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि जब हम टैली के अंदर कुछ काम कर रहे होते हैं तो काम करने के बाद में हमें किसी चीज़ को रिकनसाइल करना होता है, तो वहाँ पर हमें एक्सेल की ज़रूरत पड़ती है। तो आपको माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल भी सीखना होता है। बिना माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल सीखे आप अकाउंट्स में ग्रोथ नहीं कर सकते। और आपको वर्ड इसलिए सीखना है क्योंकि आपको कोई लेटर टाइप करना हो तो वर्ड के अंदर टाइप करना पड़ता है, तो ज़रूरत होती है वहाँ पर आपको माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सीखने की। तो आप वहाँ पर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड सीखेंगे, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और टैली, सॉरी माइक्रोसॉफ्ट वर्ड और एक्सेल आपको सीखना है। और फिर आपको वहाँ पर पेंट भी सीखना है, क्योंकि कभी-कभी कुछ चीज़ों का एडिट करना हो तो आप वहाँ पर पेंट का यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद आपको इंटरनेट की भी नॉलेज होनी चाहिए कि आपको यदि किसी को कोई मेल भेजनी है तो आप किसी को मेल भेज सकें, या कहीं से किसी की मेल रिसीव आपने की है तो उसका किस प्रकार से रिप्लाई करना है, तो वहाँ पर आपको मेल सर्फिंग के बारे में भी नॉलेज लेनी है। आपको टैली सीखनी है, माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल, वर्ड, पेंट और फिर आपको इंटरनेट के बारे में नॉलेज लेनी है। ये चीज़ें सीखने के बाद में फिर आपको किसी सीए या एडवोकेट को ज्वाइन करना होता है। ठीक है, आप जब किसी सीए एडवोकेट को ज्वाइन करते हैं तो वहाँ पर आपको वहाँ पर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलती है। वहाँ पर आप देखेंगे कि पार्टियों के सेल परचेस के बिल आते हैं तो आप उन बिलों को देखेंगे किस प्रकार से बिलों का एंट्री किया जाता है। आप उन बिलों को टैली के अंदर एंट्री करेंगे, वहाँ पर आपको प्रैक्टिकल नॉलेज मिलेगी। और फिर वहाँ पर आप जब उन बिलों को फीड करेंगे, फिर उन बिलों को फीड करते समय उनके लास्ट में किस प्रकार से रिटर्न तैयार की जाती है उन बिलों से, वो रिटर्न बनाना सीखेंगे। आपको देखिए अकाउंटेंट बनने के लिए ये सबसे पहले ये जानकारी होनी चाहिए कि सेल परचेस के बिल किस प्रकार से बनाए जाते हैं। आपको वहाँ पे उन बिलों को ऑब्जर्व करना है कि सेल परचेस के बिल किस प्रकार से बनाए जाते हैं, किस प्रकार से उनमें टैक्स लगाया जाता है। और फिर जब हम उन बिलों को एंटर करते हैं तो उनमें किस प्रकार से उन एंट्रियों में टैक्स को आपको वहाँ पर डेबिट और क्रेडिट करना है। ठीक है, ये चीज़ें सीखने के बाद में फिर आपको नॉलेज होनी चाहिए जीएसटी की, क्योंकि आपको जीएसटी की रिटर्न आपको हर महीने जमा करनी होती है।
कई लोग क्वार्टरली भी रिटर्न जमा करते हैं। तो आपको जीएसटी की नॉलेज भी होनी चाहिए, क्योंकि बिना जीएसटी के नॉलेज के आप अकाउंटेंट के, के क्राइटेरिया को पूरा नहीं करते हैं। तो आपको वहाँ पर जब आप किसी एडवोकेट या सीए को ज्वाइन करते हैं तो आपको वहाँ पर ये सीखना है कि किस प्रकार से जीएसटी की रिटर्न वहाँ पर फाइल की जाती है। आपको जीएसटी की रिटर्न के बारे में सीखना है। वहाँ पर जीएसटी आपको एडवोकेट बताएंगे कि देखिए इस प्रकार से, देखिए ये हमारा इनपुट है और ये हमारा आउटपुट है। जीएसटी का देखिए सिंपल सा फंडा है। मान लीजिए आपने एक हज़ार रुपये का कोई प्रोडक्ट खरीदा, एक हज़ार का एक हज़ार रुपये का प्रोडक्ट खरीदा, उस पर पाँच परसेंट का आपने जीएसटी पे कर दिया, यानी कि आपने उस पर वहाँ पर पचास रुपये का जीएसटी आपने पे कर दिया, परचेस आपने पचास रुपये का इनपुट वहाँ पर पे कर दिया। अब आपने एक हज़ार का प्रोजेक्ट किसी को अगले पर्सन को बेचा तो आप वहाँ पर अपना कुछ मार्जिन भी ऐड करेंगे। मान लीजिए आपने एक हज़ार का प्रोडक्ट किसी को दो हज़ार में बेचा, ठीक है, और वहाँ पर आपने उससे सौ रुपये का जीएसटी चार्ज कर लिया, तो ठीक है, आप पचास रुपये आपने जीएसटी इनपुट पे दिए और पचास रुपये आपने अब वहाँ पर एक्स्ट्रा चार्ज कर लिए। तो वो जब अब आपने सौ रुपये का जो आपने जीएसटी आपने उससे लिया, अब वो पचास रुपये जो एक्सेस है वो आपको गवर्नमेंट को पे करने होते हैं, वही आपको जीएसटी रिटर्न के अंदर मेंशन करने होते हैं। तो जो आपका इनपुट और आउटपुट का जो बैलेंस होता है वो आपको जीएसटी रिटर्न के अंदर आपको मेंशन करना होता है। तो आपको वहाँ पर जीएसटी की नॉलेज लेनी है कि जीएसटी रिटर्न किस प्रकार से बनाई जाती है। फिर उसके बाद आती है बारी टीडीएस की। टीडीएस का मतलब होता है टैक्स डिडक्टेड एट सोर्स, यानी कि आप जहाँ से भी इनकम करते हैं वहाँ पर आपका टैक्स काट लिया जाता है। यदि आप कहीं पर कोई जॉब वर्क करते हैं, कोई आपके यहाँ पर कोई पार्टी जॉब कर वर्क कर रही है तो आपका उसका टीडीएस काटना होता है, या कोई कमीशन के लिए कोई काम कर रहा होता है कमीशन पर टीडीएस कटता है। तो आपको अपने वहाँ पर जब आप काम करते हैं तो सी के पास में ये देखना है कि किस प्रकार से टीडीएस की एंट्रियाँ की जाती हैं। टीडीएस की एंट्री आप सबसे पहले आप टैली के अंदर करना सीखिए कि टीडीएस की एंट्री किस प्रकार से की जाती है। एंट्रियाँ करने के बाद में फिर आप ये सीखिए कि टीडीएस की जो रिटर्न होती है वो किस प्रकार से जमा की जाती है। टीडीएस की रिटर्न देखिए मंथली जमा करनी होती है, तो आप वहाँ पर टीडीएस की रिटर्न के बारे में सीखेंगे, ठीक है। आपको जीएसटी और टीडीएस की नॉलेज हो जाएगी। उसके बाद आपको डेबिट और क्रेडिट नोट की नॉलेज लेनी है। देखिए डेबिट नोट का मतलब ये होता है कि आपने मान लीजिए कहीं से कोई परचेसिंग करी, और परचेसिंग करते समय मान लीजिए एक हज़ार की आपने परचेसिंग करी, जिसमें से कि पाँच सौ रुपये का माल पार्टी का ख़राब निकल आया, तो ऐसी कंडीशन में क्या होगा कि आप पाँच सौ रुपये उस पार्टी को डेबिट सीधे नहीं कर सकते, आपको उसको क्या है एक डेबिट नोट बना के देना है जहाँ पर उसका पूरा जानकारी लिखने की आपका ये माल था और इस रेट से आपका माल था और इतना माल आपका ख़राब हो गया, तो आपको वो एक डेबिट नोट आपको बना के देना है। उसके बाद में वो पार्टी वो डेबिट नोट को रिसीव करेगी और आप अपने कंप्यूटर में एंट्री करेंगे, ठीक है। और ये होता है डेबिट नोट। और क्रेडिट नोट का मतलब ये होता है कि आपने किसी को कोई माल भेजा, ठीक है, आपने माल भेजा और माल भेजने के बाद में मान लीजिए आपका माल कुछ ख़राब निकल आया, आपने किसी को सेल करी, आपने मान लीजिए हज़ार रुपये का माल भेजा जिसमें कि सौ रुपये का माल ख़राब निकल आया। अब पार्टी वाला बोलता है कि भैया आपका माल सौ रुपये का ख़राब निकला है, तो आप उसे बोलेंगे ठीक है मैं आपको सौ रुपये का क्रेडिट नोट दे देता हूँ। तो आप उसे चाहें तो सौ रुपये का जैसे माल ख़राब निकला तो आप उसे क्रेडिट नोट दे दें, ठीक है। तो, तो आपको डेबिट और क्रेडिट नोट के बारे में नॉलेज लेनी है, डेबिट और क्रेडिट नोट किस प्रकार से बनाए जाते हैं। डेबिट और क्रेडिट नोट की नॉलेज लेने के बाद में फिर आपको रिकन्सिलेशन बनाना सीखना है कि जो पार्टियाँ का जो रिकन्सिलेशन होता है वो किस प्रकार से करते हैं। जो पार्टियों का लेजर होता है, जैसे मान लीजिए आपने किसी पार्टी से परचेसिंग करी एक लाख रुपए की, अब एक लाख रुपए की परचेसिंग करी तो एक लाख की परचेसिंग आपने करी तो वहाँ पर जो उसके बिल होते हैं वहाँ पर भी उसके पास एक लाख के बिल होने चाहिए। मान लीजिए उसने वो बिल एंटर नहीं करा, कोई बिल उसके यहाँ पर छूट गया, ठीक है। आप कह रहे हैं पार्टी से कि भैया मुझे आपसे एक लाख रुपए लेने हैं, लेकिन पार्टी वाला कह रहा है कि भैया मैं तो अस्सी हज़ार रुपये दूंगा। तो आप ऐसी कंडीशन में उससे कहेंगे कि भाई आप अपना मुझे लेजर भेजो, मैं आपका लेजर रिकनसाइल करता हूँ। तो आप उन दोनों लेजरों को मिलाएंगे कि कौन से ऐसे बिल हैं जो कि वहाँ पर एंटर नहीं करे हैं उसने, ठीक है। तो वो इसी को रिकन्सिलेशन बनाना, इसी को रिकन्सिलेशन बोला जाता है कि जब हम दो खातों को आपस में मिलाते हैं कि कौन सी चीज़ें ऐसी है जो वहाँ पर छूट गई हैं या कोई चीज़ ऐसी है जो आपके यहाँ पर एंटर नहीं है, उन दोनों को मिलाने को बोला जाता है रिकन्सिलेशन। तो आपको रिकन्सिलेशन की नॉलेज लेनी है, आपको रिकन्सिलेशन सीखना है, क्योंकि रिकन्सिलेशन सीखे बिना भी आप अकाउंट्स में ग्रोथ नहीं कर सकते, क्योंकि बड़ी बड़ी कंपनियों में बहुत लंबे लंबे रिकन्सिलेशन होते हैं और वहाँ पर यदि आप रिकन्सिलेशन नहीं कर पाते तो आपको फिर वहाँ पर परेशानी आती है, और इसलिए आपको रिकन्सिलेशन सीखना है, ठीक है। अब बात ये आती है कि मान लीजिए आपने ये सब चीज़ें सीख ली, आपने आपका कॉमर्स बैकग्राउंड भी है, तो क्या आप अकाउंट की जॉब कर सकते हैं? जी हाँ दोस्तों, आप बड़ी आसानी से किसी भी कंपनी में एंटर कर सकते हैं। लेकिन यदि आपने मान लीजिए B.A करा, आपने B.A से ग्रेजुएशन कंप्लीट करी, अब क्या आप अकाउंट की जॉब कर सकते हैं? क्योंकि आपने को तो अकाउंट्स की बिल्कुल भी नॉलेज नहीं है। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों आपको दोबारा से एलेवंथ और ट्वेल्थ की बुक्स पढ़नी है और वहाँ पर आपको अकाउंट्स की बेसिक नॉलेज हासिल करनी है और टैली सीखनी होगी, ठीक है। और उसके बाद माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, एक्सेल, इस सब की नॉलेज लेनी है। उसके बाद में आप जब कंपनी के अंदर काम करते हैं, धीरे धीरे आपको ये सब नॉलेज लेनी है, T D S, G S T, और आप जब इन सब चीज़ों की नॉलेज ले लेते हैं तो आप भी आसानी से अकाउंट्स की जॉब कर सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि यदि आप B.A करते हैं तो आप अकाउंट्स की जॉब नहीं कर सकते। आप जब GST, income tax, TDS, Microsoft Excel, Word, Paint, Tally और ये सब जीएसटी की रिटर्न, टीडीएस की रिटर्न बनाना सीख लेते हैं तो भी आप अकाउंट्स की जॉब आसानी से हासिल कर सकते हैं। अब दोस्तों बात आती है कि कई ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो कि प्लस टू तो किस तरीके से कर लेते हैं, लेकिन आगे पढ़ने के लिए उनके पास में पैसे नहीं होते हैं या उनके घर की स्थिति ऐसी नहीं होती है कि वो रेगुलर कॉलेज जा सकें। तो दोस्तों इसका भी सोल्यूशन है, आप प्लस टू करने के बाद में किसी भी ओपन यूनिवर्सिटी से अपने फॉर्म फिल कर सकते हैं और साथ साथ में अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू रख सकते हैं। आपको करना यह है कि आपको अपनी जॉब को कंटिन्यू रखना है और शाम के टाइम में आप चाहें तो इवनिंग क्लास ज्वाइन कर सकते हैं। आजकल बहुत से ऐसी कोचिंग सेंटर हैं जो कि आपको इवनिंग में भी क्लासेस देते हैं। आप किसी भी इंस्टीट्यूट से कोचिंग ले सकते हैं, वहाँ पर आपको अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स की कोचिंग लेनी है और बाद में बाकी जो कॉमर्स और हिंदी और इंग्लिश सब्जेक्ट होते हैं आप उनको घर बैठकर भी तैयार कर सकते हैं और आप अपनी जॉब भी कंटिन्यू रख सकते हैं, जॉब के साथ साथ में अपने पढ़ाई को भी कंटिन्यू रख सकते हैं। और इस तरीके से आप जब ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लेते हैं तो आप फिर उसके बाद में किसी सीए को ज्वाइन कर ले कर सकते हैं और सीए को ज्वाइन करने के बाद में छः महीने का आपको वहाँ पर एक्सपीरियंस लेना है और आपको वहाँ पर अकाउंट्स की नॉलेज लेनी है और उसके बाद में आप आसानी से किसी भी कंपनी में अकाउंट की जॉब कर सकते हैं। तो आशा करते हैं दोस्तों मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपके लिए लाभकारी होगी और आप इस वीडियो को लाइक करेंगे। इस वीडियो को लाइक करना, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर करना ताकि उनको भी इस प्रकार की नॉलेज मिल सके। ठीक है दोस्तों, आपको नेक्स्ट वीडियो मिलता हूँ नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।